हाय, सो आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे CBSE बोर्ड्स के स्टूडेंट्स कैसे MHTCET की तैयारी कर सकते हैं या कैसे MHTCET crack कर सकते हैं। सबसे पहली पहली बात, अगर मैं CBSE वर्सेस महाराष्ट्र बोर्ड की बात करूं तो डिफरेंस क्या है? डिफरेंस तो है, डिफरेंस है, ये बात तो फॉर श्योर है, थोड़ा भी नहीं, डिफरेंस ज़्यादा है, ये बात भी 100% फिक्स है। बट स्टिल अगर मैं देखना चाहूँ CBSE वर्सेस हमारे HSC में मेजर फ़र्क क्या है। अगर मैं बात करूं थ्योरी का, तो थ्योरी किसकी होती है? थ्योरी कभी भी हो जाती है Physics की, है ना। थ्योरी किसकी होती है? थ्योरी होती है Physics की। Physics तो सेम ही है, ऐसा नहीं है कि CBSE में न्यूटन ने 4 लॉ बताया था, HSC में न्यूटन ने 3 लॉ बताया था, ऐसा तो नहीं है। थ्योरी का पर्सपेक्टिव थोड़ा सा अलग है CBSE और HSC में। पर्सपेक्टिव की बात है। एग्जाम्पल तौर पे अगर आप CBSE बोर्ड से सेमीकंडक्टर्स करते हो, एकदम अलग है। Current density, charges, number of charge carriers, ऐसा चलता है। जबकि अगर आप यहाँ पे करो हमारे महाराष्ट्र बोर्ड में, तो वहाँ पे तो ऐसा कुछ है ही नहीं, पूरा पूरा चैप्टर हो जाता है, फॉर्मूला भी नज़र नहीं आती है। तो यहाँ पे थ्योरी का तो पर्सपेक्टिव का फ़र्क है, ओके, नज़रिए का फ़र्क है, और पर्सपेक्टिव दोनों का सही है, चाहे महाराष्ट्र बोर्ड हो चाहे CBSE हो। मेजर डिफरेंस आ जाता है यहाँ पे फॉर्मूलाज में। कहाँ पे डिफरेंस आ जाता है? फॉर्मूलाज में आ जाता है। सो दो डिफरेंस हैं, फॉर्मूलाज में मैसिव डिफरेंस है, बहुत ज़्यादा फ़र्क है फॉर्मूलाज में, थ्योरी का पर्सपेक्टिव में डिफरेंस है। अगर मैं Physics सब्जेक्ट की बात करूं, MHTCET में 50 में से सिर्फ हार्डली 4 क्वेश्चंस थ्योरी पे आते हैं। ओके, तो ऑब्वियस सी बात है, थ्योरी तो यहाँ की भी सही, थ्योरी तो वहाँ की भी सही, तो थ्योरी पे ध्यान देना तो यहाँ पे अच्छी बात नहीं होगी। सीधा हम आते हैं 46 मार्क्स के जो न्यूमेरिकल्स आते हैं उस पर थोड़ा फोकस करते हैं। फॉर्मूलाज का फ़र्क है, तो CBSE में फॉर्मूलाज गलत है नहीं, फिर फॉर्मूलाज तो सही रहेंगी Physics की, CBSE में फॉर्मूलाज ज़्यादा हैं, ओके, महाराष्ट्र बोर्ड में फॉर्मूलाज कम हैं, ओके, और किसी किसी चैप्टर में फॉर्मूलाज थोड़ी सी अलग अलग हैं जो CBSE में है बट महाराष्ट्र में है ही नहीं। तो CBSE के स्टूडेंट्स को क्या करना है, पहले का अगर ज़माना होता मैं आपको बोलता एक बार पूरी टेक्स्ट बुक रीड कर दो ताकि आपको पता चले क्या महाराष्ट्र बोर्ड में है और फिर एग्जाम दो। अभी आपको ऐसा कुछ करने की ज़रूरत ही नहीं है, एक ही वीडियो में सवा पाँच सौ फॉर्मूलाज है, पूरा MHTCET का सिलेबस एक वीडियो में ही ख़त्म है। CBSE के स्टूडेंट, ऐसे तो सब स्टूडेंट्स के लिए ये वीडियो है, बट CBSE के स्टूडेंट हो बैठ जाओ, 2021 2022 MHTCET same syllabus है, बाय द वे मैं बता दूं। बैठ जाओ वीडियो लेके, स्टार्ट हो जाओ वीडियो देखना, देखते रहो देखते रहो देखते रहो, ऐसे नज़र रहे वीडियो पे। जहां अलग फॉर्मूला आ रहा है नोट डाउन करो जो आपको पता नहीं है, जहां अलग फॉर्मूला आ रहा है नोट डाउन करो, समझते जाओ, क्योंकि सिर्फ बताया नहीं है, समझाया भी है। ओके, सो इसमें क्या हो जाएगा आपका साढ़े पाँच घंटे में पूरी महाराष्ट्र बोर्ड की टेक्स्ट बुक का कवरेज हो जाएगा। कंसीडर करते हैं केस नंबर 1, आपको मज़ा आ गया, सारी फॉर्मूलाज मैच हो रही है, फिर तो ज़रूरत ही नहीं है कोई <laughs> कोई ज़रूरत ही नहीं है चेक करने की। केस नंबर 2, कुछ फॉर्मूलाज अलग हैं, बात ही ख़त्म, सीख लेना यहाँ पे।
That's it. So just आपका साढ़े पाँच घंटे में पूरा आपको समझ में आ जाएगा कि महाराष्ट्र बोर्ड के अंदर है क्या, किताब के अंदर है क्या। नहीं वीडियोस में से नहीं पसंद है देखना तो टेक्स्ट बुक ले लो, टेक्स्ट बुक में से गो थ्रू करते जाओ, हर पेज पे फॉर्मूलाज रीड करते जाओ, रीड करते जाओ। बट वो एक दिन में तो एक बुक खत्म नहीं होगी, तो उसमें तो हफ्ता टाइम ऑब्वियसली लग जाएगा अगर आप अच्छे से रीड करना चाहते हो। सो यही वेज हैं, या तो टेक्स्ट बुक गो थ्रू करो या तो वीडियो गो थ्रू करो। एम वही है, फॉर्मूलाज टचअप होनी चाहिए। So this is the thing number one. Second thing, अगर आपको कोई चैप्टर है जो सीबीएसई में एकदम अलग है, यहाँ पे एकदम अलग है, ऐसे भी चैप्टर्स होते हैं, तो उन चैप्टर्स का आप सिंपली क्या कर सकते हो, या तो उनका वन शॉट देखो, MHTCET का वन शॉट, ओके, जैसे ये वाले चैप्टर सारे के सारे MHTCET का वन शॉट है, ये सोलह चैप्टर्स का, ओके, तो या तो ये प्लेलिस्ट को फॉलो करो या तो उस चैप्टर को टेक्स्ट बुक से, महाराष्ट्र बोर्ड के टेक्स्ट बुक से रीड करो। आपने पर्टिकुलर चैप्टर सीबीएसई से किया है, आपको पता है सीबीएसई में क्या है, महाराष्ट्र का यहाँ से देख लो या महाराष्ट्र का सेल्फ रीडिंग कर दो। तो पहले तो ये दो स्टेप्स हो जाते हैं, किताब को समझना, महाराष्ट्र की किताब को समझना। तो हमेशा दो ही रास्ते हैं, या तो खुद किताब पढ़ो या तो जिसने किताब पढ़ी है उसमें से समझ लो। ये हो जाते हैं पहले के स्टार्टिंग स्टेप्स। स्टेप नंबर टू यहाँ पे हो जाएगा, सीधा सॉल्व करो पहले प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, ओके, सीधा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करो। अगर अजम्पशन ले रहा हूं आप नीट और जेई की तैयारी कर रहे हो तो अगर आपको MHTCET ही देना है, ओके, फिक्स है MHTCET देना है और सीबीएसई से होके भी आपने कुछ एक्स्ट्रा प्रिपरेशन नहीं की है, क्योंकि यूजुअली क्या होता है सीबीएसई वाले सब नीट के तरफ, जेई के तरफ जाते हैं, सीईटी के तरफ बहुत कम ऑडियंस आता है। तो अगर ऐसा है आपने बहुत सारी प्रिपरेशंस कर दी हैं तो सिर्फ MHTCET के PYQs करो, जिससे आपको पता चलेगा महाराष्ट्र के एग्जाम में और नीट एग्जाम में क्या फ़र्क है। ओके, PYQs बन गए तुम्हारा सीईटी बन गया, PYQs नहीं बन रहे हैं आप दूसरे एक्सरसाइज के क्वेश्चंस करते जाओ, जो भी बुक आप फॉलो करो। अगेन MHTCET books के ऊपर मेरा सेपरेट वीडियो है। ओके, तो आप सीबीएसई से हो और एकदम एवरेज स्टूडेंट हो, इवन बिलो एवरेज हो, तो पूरी बुक करो। जैसे अरिहंत का एक्सरसाइज वन और थ्री करो, टारगेट का लेवल नंबर टू जितने चैप्टर्स का होता है करो। ओके, बट अगर आप सीबीएसई से हो, नीट का तैयारी चल रहा है, जेई का तैयारी चल रहा है, तो सिर्फ सीईटी के PYQs देखो, जिससे आपको सिर्फ कल्चर पता चलेगा। क्योंकि सीबीएसई वालों की मेन बात क्या होती है, उनको कल्चर नहीं पता रहता है, तो PYQs से भी कल्चर पता चलेगा, इस वीडियो से पूरे महाराष्ट्र के सिलेबस का कल्चर पता चलेगा, इस प्लेलिस्ट से भी आपको कल्चर पता चलेगा, या फिर टेक्स्ट बुक से भी आपको कल्चर पता चलेगा। सो बात यहाँ पे कल्चर की है, बात यहाँ पे अप्रोच की है। सीबीएसई स्टूडेंट्स के पास स्किल्स होती है, अप्रोच की कमी होती है। दैट्स इट. आप, आप अप्रोच के लिए रेफर कर सकते हो। अगर सीबीएसई में होके भी आप नॉर्मल स्टूडेंट हो तो जैसे महाराष्ट्र के स्टूडेंट्स कर रहे हैं पूरी पूरी बुक सॉल्व, आप भी वही मेथड प्रोसीड कर सकते हो। Wish you the best for your entrance exam preparation.